So very beautiful good morning to all. मैं अंशुल धारीवाल आपका हमारे चैनल में फिर से स्वागत करती हूँ। और आज की जो वीडियो है वो हमारी वीडियो bsc के स्टूडेंट्स के लिए है, क्योंकि bsc के अब एग्जाम आने वाले हैं, नवंबर चल ही रहा है, 2024 भी आने ही वाला है। तो आपके मन में और आपके दिल में ये डाउट हो गया होगा कि अब तो आप एग्जाम आने वाले हैं, कैसे पढ़ना है, कैसे तैयारी करनी है, सिलेबस बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा वाइड सिलेबस है, केमिस्ट्री में क्या पढ़े, फिजिक्स में क्या पढ़े, बॉटनी में क्या पढ़े, जूलॉजी में क्या पढ़े, कि ऐसे सिलेक्टेड चीजें क्या पढ़े कि हम इन्हीं को पढ़ के क्या हो जाए, पास हो जाए। तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल, बहुत ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज मैं आपको प्रॉपर वे में ये बताऊंगी कि bsc में कैसे पास होना है। और एक हम आपके लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट लेके आए हैं कि जो हम क्वेश्चंस बनाते हैं, मैक्सिमम जो क्वेश्चंस होते हैं वो क्या होते हैं, यूनिवर्सिटी में आ जाते हैं, जिससे क्या होता है आपको एग्जाम को पास करने में बहुत ज्यादा आसानी हो जाती है और क्या होता है मार्क्स को इंक्रीज करने में आपको बहुत ज्यादा हेल्पफुल हो जाते हैं वो क्वेश्चन। तो इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि नवंबर तक के एंड तक हम आपको वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या करा देंगे, आपको जल्दी से जल्दी हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, क्योंकि 2024 में ईयर के ईयरली के जो bsc के ईयरली एग्जाम होते हैं वो भी आने वाले हैं। तो हम क्या है कि आपको बहुत ही जल्दी आपको वो क्वेश्चन क्या करेंगे, प्रोवाइड करा देंगे। उन क्वेश्चन का बेनिफिट्स ये होता है जो स्टूडेंट्स पढ़ते हैं और जिनको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की नीड होती है वो क्या होते हैं, बिल्कुल सिलेक्टेड क्वेश्चन होते हैं जो एग्जाम में आते ही आते हैं। तो उन क्वेश्चन से आपको करने से ये फायदा मिल जाता है कि आपके मार्क्स में भी इंक्रीमेंट होता है और क्या होती है, परसेंटेज भी इंप्रूवमेंट हो जाती है। तो अब हम बात कर लेते हैं उन स्टूडेंट्स की जिन्होंने पूरे साल पढ़ाई नहीं करी और जो सिलेबस है वो बहुत ज्यादा वाइड है। तो सिलेबस को कैसे कवर अप करना है, मार्क्स भी हमें इंप्रूव करने हैं, परसेंटेज भी इंप्रूव करना है, टाइम पीरियड भी बहुत कम है, जो टाइम पीरियड बचा है वो भी बहुत कम ही बचा है, कि अब ऐसे कैसे तैयारी करें कि जो bsc है वो, वो बहुत अच्छे मार्क्स के साथ साथ आपकी क्या हो जाए, कंप्लीट हो जाए। तो अब हम बात करते हैं कि bsc के स्टूडेंट्स को कैसे पढ़ना है। तो bsc के स्टूडेंट्स को ऐसे पढ़ना है कि आपके पास सपोज करो आपके पास चार सब्जेक्ट्स है। सबसे पहले आप देखिए आपके पास केमिस्ट्री है, बॉटनी है, जूलॉजी है और आपके पास क्या है, फिजिक्स है। तो हर एक चैप्टर, हर एक सब्जेक्ट में से आपको छह यूनिट लेनी है। आपके वो डिपेंड करता है कि आपके सिलेबस में कितनी यूनिट्स आ रही हैं। सपोज करो आपकी केमिस्ट्री में छह यूनिट्स आ रही हैं, फिजिक्स में आपकी पांच यूनिट आ रही है, या केमिस्ट्री उसमें केमिस्ट्री में आपकी, अ, पांच छह यूनिट आ रही है, बॉटनी में आपकी पांच यूनिट आ रही है, या फिर जूलॉजी में आपकी पांच यूनिट आ रही है। तो सबसे पहले कोशिश ये करें कि 50% आप जो 100 में से 50% को क्या करें, सिलेबस को कवर अप करने की कोशिश करें। इससे ये फायदा होता है कि 50% सिलेबस अगर आप कवर कर लेते हैं तो आपके कुछ जो यूनिट्स में से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है या फिर कुछ, ए, पूरी जो यूनिट आप तैयार कर लेते हैं उससे क्या होता है, मार्क्स को इंप्रूवमेंट करने में हेल्प मिलती है। अब मैं आपको बता देती हूँ आगे अगर आप दो या ढाई यूनिट आप हर एक सब्जेक्ट की तैयार कर लीजिए, चाहे वो आपकी केमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी कुछ भी हो, उसमें से आप ढाई यूनिट तैयार कर लीजिए। अगर आप प्रॉपर ढाई यूनिट तैयार कर लेते हैं तो आपके पास बची मिनिमम केमिस्ट्री में सपोज करो आपके पास छह यूनिट थी, आपने दो से ढाई यूनिट तैयार कर ली, अब बची साढ़े तीन यूनिट। अब इतना टाइम ड्यूरेशन भी नहीं है कि आप साढ़े तीन यूनिट पूरी प्रॉपर करेंगे, तो ऐसे में आपको क्या करनी है, ऐसे में आपको स्मार्ट स्टडी करनी है। स्मार्ट स्टडी का मतलब ये है कि चीजें बिल्कुल सिलेक्टेड पढ़नी है कि किस चीज का वेटेज ज्यादा है, कि किस क्वेश्चन से या किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन बन रहे हैं या फिर कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो अगर आपको क्वेश्चन कैसे पूछे जा रहे हैं ये आपको नहीं पता, तो आप क्या कीजिए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठाइए पांच साल के, आपको वो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के आप गूगल से निकालिए या मार्केट में जो आपके अवेलेबल है यूनिवर्सिटी से रिलेटेड, आप वहां से क्या कीजिए वो बुकलेट लीजिए कि कितने क्वेश्चंस किस यूनिट से या फिर कितने टॉपिक से क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहे हैं। ऐसे ही आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दस से पंद्रह क्वेश्चन निकालिए हर एक यूनिट में से, आ, मतलब हर एक जो यूनिट है टोटल मिला के तीन, तीन यूनिट है या फिर आपकी चार यूनिट जो बची हुई हैं उनमें से आप टोटल पंद्रह सिलेक्टेड क्वेश्चन तैयार कर लीजिए। और पंद्रह सिलेक्टेड क्वेश्चन तैयार करने के बाद आप उन क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लीजिए, उन क्वेश्चन को तैयार कर लीजिए। अगर आप वो तैयार कर लेते हैं और वो ढाई यूनिट भी आप तैयार कर लेते हैं तो इसके साथ साथ आप bsc में पास ही नहीं होंगे, आपकी परसेंटेज भी बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट होगी, जिससे बेनिफिट ये होगा कि आपकी जो परसेंटेज बहुत अच्छी बनेगी, इसी से आपको फायदा होगा और bsc में आप बहुत ईजी वे में आप पास हो जाएंगे। लेकिन एक चीज और, आप बिल्कुल स्मार्ट स्टडी करने हैं, प्रॉपर एक शेड्यूल के अकॉर्डिंग पढ़ना है कि हमको ढाई यूनिट ये पढ़नी है। ऐसे नहीं है कि वो ढाई यूनिट आप कुछ भी पढ़ लो, आपको जो ईजी लगे आप उसमें से कुछ भी तैयार कर लीजिए, जो सी आपको इंटरेस्टेड हो या जो सी आपको बहुत अच्छे से आती हो। अब हम बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट अपडेट की। जो हमारा इंपॉर्टेंट अपडेट था वो था इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए। तो अगर आप वीडियो पे नए हैं, अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए या फिर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलने के बाद आप चाहते हैं कि हमें जल्दी से जल्दी मिले, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि आपको प्रॉपर वे में हम क्या करें, नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और जैसे आपको नोटिफिकेशन मिले आप हमारे चैनल पे आके देख सकते हैं। तो थैंक यू सो मच।